Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. तो आज 25 अप्रैल 2021 है, संडे का दिन है। आपके लिए देखते हैं क्या एंजलिक गाइडेंस निकल कर आती है। ओके, तो कैसे आज आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के अपने दिन को आप ब्राइट कर पाएंगे वो चीज़ देखते हैं। ठीक है, एंजल्स आपको क्या गाइड कर रहे हैं आज के दिन के लिए वो चीज़ देखते हैं। I will take out three cards. Okay, first card is sky father का कार्ड है। Okay, what else? Trust and thrive का कार्ड है। ओके, what else? Eagle का कार्ड है यहाँ पर। Okay, bottom of the deck पर है release the old and rest, autumn का कार्ड है। ओके, सो सबसे पहले ये जो बॉटम ऑफ द डेक का कार्ड आया है इसी के बारे में बात करते हैं। देखिए, जितने भी आपके ओल्डर बिलीव्स हैं आप उन्हें आज रिलीज करेंगे। आप किसी चीज़ के बारे में उल्टे पैटर्न में क्या सोच रहे हैं? उल्टे पैटर्न का मतलब ये होता है कई बार हम ओवर थिंकिंग करते हैं, ठीक है, हमारी किसी चीज़ को लेकर एक अपनी ही विजन होती है। ओके, उस विजन से बाहर निकलना है, उस विजन को छोड़ना है, आपको नए तरीके से चीज़ों के बारे में सोचना है। ठीक है, और जो भी आपके अंदर पुरानी चीज़ें हैं, इसने मेरे साथ ये किया, इसने मेरे साथ वो किया, या फिर मेरे पार्टनर मेरे साथ अच्छे से नहीं है, ये लाइफ में किसी भी इंसान के बारे में अगर आपका कोई भी ऐसा थॉट प्रोसेस है तो उसे रिलीज़ कर दीजिए। नए विजन को अपनाने की कोशिश करनी है आज आपको। ये एंजल्स आपको गाइडेंस दे रहे हैं। ओके, एंजल्स और एंसेस्टर्स से मैसेजेस हैं। और एक चीज़ और करेंगे आज आप, संडे का दिन है, ठीक है, घर पर जब खाना बने तो एक चपाती आप अपनी छत पर कौए के नाम की डालें ज़रूर। ठीक है, वो जो आपका एंसेस्ट्रल इफेक्ट आता है जिसको पितृदोष भी बोलते हैं, उसमें उस चीज़ के मतलब इफेक्ट कम होगा उससे। और I know कई लोग ऐसे होंगे जो ये कहेंगे कि हम इन चीज़ों को नहीं मानते हैं। कोई बात नहीं, आप अगर नहीं मानते हैं तब भी किसी को फीड करना कोई गलत बात नहीं होती है। तो क्रोज के लिए, स्पैरोज के लिए कुछ ऊपर डाल दीजिए। आज संडे का दिन है, चपाती डालिएगा तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर स्काई फादर का कार्ड है। आपको ईश्वर पे ट्रस्ट करना है। आज आप जो भी चैलेंजेस फेस करते हैं उसमें आप डिवाइन को सरेंडर करके अपने आप में एक ग्रोथ देखेंगे। आप अपने आप को बदलते हुए आज के दिन में कुछ ना कुछ चेंजेस देखने वाले हैं। तो जो कुछ भी अलग से आपकी ज़िंदगी में आज के दिन पर होगा उस चीज़ पर विश्वास रखिए, ट्रस्ट in the unknown. Divine के ऊपर ट्रस्ट ज़रूर रखिएगा। Okay, the other card over here is stag का कार्ड है, ट्रस्ट एंड थ्राइव का कार्ड है। ये कार्ड ये बात इंडिकेट करता है कि कई बार हम इतने शक करने लगते हैं सिचुएशन पर, इंसान पर, कि अगर कोई हमारे लिए कुछ अच्छा करता भी है तो हम उसके ऊपर यकीन नहीं कर पाते हैं। ओके, तो आपको ट्रस्ट करना है लोगों पर। अगर कोई आपके लिए कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहा है तो उसके ऊपर भी आपको ट्रस्ट करना है। आप हर किसी को एक ही नज़र से, शक भरी नज़र से नहीं देख सकते हैं, उससे आप ही का नुकसान होगा। Okay, the other card over here is eagle का कार्ड है। जैसे कि जो ईगल होता है ना, वो बादलों के ऊपर उड़ता है ताकि एक बड़ा विजन मिल सके, ठीक है। तो आपको चीज़ों को हायर पर्सपेक्टिव से देखना है। अगर आप प्रॉब्लम के अंदर इन्वॉल्व होकर चीज़ों को देखेंगे तो यकीन मानिए आप उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं ढूंढ पाएंगे। तो आपको अगर लगता है कि आप किसी प्रॉब्लम में फंसे हैं या आज आपको किसी चीज़ का सॉल्यूशन चाहिए, तो सॉल्यूशन तभी मिल सकता है अगर आप चीज़ों को ऊपर से देखेंगे, एक ब्रॉडर विजन के साथ देखेंगे। ओके, और आज के दिन आपको किसी के साथ किसी तरह की बहस नहीं करनी है, एक रिलैक्स माहौल में रहिए। अगर आपके लिए कुछ नया एक्सपीरियंस करने के लिए आ रहा है तो उसे खुले हाथों से एक्सेप्ट कीजिए और उसे एक्सपीरियंस कीजिए। Okay, so this is all for today. आपके लिए ये गाइडेंस है, इस गाइडेंस को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। Okay, thanks for watching, see you soon.